नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं math and magic tips channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं इतिहास का दूसरा अध्याय, इंडो चाइना में राष्ट्रवादी आंदोलन। इससे पहले वाला वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं अध्याय एक का, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि पता है आप लोग को, इतिहास या हिस्ट्री की बुक जैसे ही आप उल्टाते हैं तो एक लंबी कहानी मिल जाता है जो कि सात आठ पेज का रहता है, तो कुछ बच्चे को समझना मुश्किल हो जाता है। यदि आप इस वीडियो को देखते हैं तो इस अध्याय में कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा, क्योंकि मैंने तरीका बदल दिया, पढ़ाने का तरीका बदल दिया और आप लोग समझने का तरीका बदल दीजिए बिल्कुल आसान तरह से। कैसे समझेंगे देख लिया जाए बाबू। हिस्ट्री में क्या है, कुछ ऐसे इंसान है, जैसे कि मैं बात करूँ इंडो चाइना में कौन कौन से इंसान काम किए थे, किस तरह का काम किए थे, उसके बारे में जानना जरूरी है। और सबसे ज़्यादा जान जानना किस चीज़ के बारे में, कौन सा ईस्वी में क्या हुआ, 1945 में क्या हुआ, 1948 में क्या हुआ, अठारह में क्या हुआ था, ये चीज़ जानना बिल्कुल ज़रूरी है। तो संपूर्ण अध्याय को हम लोग क्लियर करेंगे, ठीक है, एक एक बात को आप लोग को समझा के छोड़ेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिएगा ताकि आपको हर बात समझ में आ जाए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कहानी यहाँ से। पहला चीज़ आप लोग को ये याद रखना है, औपचारिक रूप से वियतनाम को जो स्वतंत्रता मिली, स्वतंत्र हो गया 1945 ईस्वी में, और इंडो चाइना तीन देश से मिलकर बना है। तो बाबू याद रखना है, इंडो चाइना तीन देश से मिलकर बना है, कौन कौन सा, वियतनाम, काम्बोडिया और लाओस, ठीक है। अगला पॉइंट्स की ओर चलते हैं, समझाते हैं आपको। अठारह में फ्रांस पहली बार वियतनाम में प्रवेश किया, वियतनाम गया और धीरे धीरे उसने पूरा वियतनाम पे, यहाँ पे सॉरी नियतनाम लिखा हुआ, आपको पढ़ना है वियतनाम, वियतनाम पे अपना कब्जा डालने लगा, वहाँ पे व्यापार बढ़ाने लगा। कौन? फ्रांसीसी लोग जो था वहाँ पे जाके अपना कब्जा बढ़ाने लगा, अपना व्यापार बढ़ाने लगा, और व्यापार से क्या होता है, वहाँ पे अपना कब्जा बढ़ जाता है, अपना नाम चलने लगता है, ठीक है। चलते अगले पॉइंट्स की ओर। अगला पॉइंट्स आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे अठारह सौ सतासी ईस्वी में फ्रेंच इंडो चाइना का गठन हुआ। अब गठन मतलब समझते हैं, सभा वगैरह जो होते हैं उस तरह से कोई चीज़ का फैसला वगैरह करना होता है तो गठन हो जाता है, एकजुट होके उस चीज़ को निर्णय लिया जाता है। तो अठारह सौ सतासी ईस्वी में फ्रेंच इंडो चाइना का गठन किया गया और फ्रांसीसी शिक्षा देकर अपनी सभ्यता के रंग में रंगना चाहते थे। अब देखिए, ये तो पहली बात, एक बात समझ लीजिए, फ्रांस कहाँ गया था, वियतनाम गया था और वियतनाम में अपना प्रवेश किया और धीरे धीरे वहाँ पे कब्जा डालने लगा। उतना कब्जा डालने के बाद फ्रांसीसी लोग ने क्या किया, वियतनामी लोग को, जो वियतनाम के लोग थे उनको फ्रांसीसी शिक्षा देने लगा। मतलब वहाँ पे स्कूल खोला गया और स्कूल में उसे फ्रांसीसी लैंग्वेज जो होता है, भाषा होता है फ्रांसीसी, वो देने लगा, उसे समझाने लगा। फ्रांसीसी शिक्षा देकर अपनी सभ्यता के रंग में रंगना चाहते थे, बिल्कुल। अब देखिए, बात आता है 1907 में टोकिन फ्री स्कूल खोला गया। फ्रांसीसी लोग बड़ा दिमाग के तेज होते हैं भाई, उसने क्या किया, वहाँ पे एक स्कूल खोल दिया, मतलब बिल्कुल फ्री सेवा, कोई रुपया पैसा नहीं लगेगा। स्कूल में पढ़ाई क्या होगा, विज्ञान पढ़ाई होगा, स्वच्छता से पढ़ाई रिलेटेड होगा और फ्रांसीसी भाषा की कथा भी शामिल था, क्योंकि वो अपने रंग में रंगना चाहता था। अब देखिए अगला बात, 1907 की बात आप लोग समझ गए कि 1907 में वियतनाम में क्या क्या फ्रांसीसी लोग ने स्कूल खोला। और 1926 की ओर चलिए, 1926 में साइगोन, 1926 में साइगोन नेटिव गर्ल्स स्कूल में आंदोलन किया। विवाद का कारण कतार में बैठने के लिए कहना, मतलब 1926 ईस्वी में साइगोन नेटिव गर्ल्स स्कूल जो था उसमें आंदोलन हो गया। विवाद का कारण क्या था, कतार में बैठने के लिए। जैसे कि आप लोग कक्षा में बैठते हो बेंच पे तो एक लाइन से बैठते हो, उसी तरह बैठने के लिए बोला गया था 1926 में ही। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इस चीज़ को। चलिए आगे हम आपको समझाते हैं, आगे हम आपको बताते हैं 1903 में चलिए, 1903 में हुआ था हनोई में, ठीक है, 1930 में हनोई में ब्यूबोनिक प्लेग, फ्लेग, सॉरी, फ्लेग की बीमारी फैल गया। अब फ्लेग की बीमारी क्या होता है, जानवर से फैलने वाला बीमारी जो होता है फ्लेग वाला बीमारी होता है। चूहों को पकड़ने की मुहिम शुरू हो गया। देखिए बड़ा अनहोनी घटना था, इस चीज़ को याद रखेंगे। फ्लेग की बीमारी कब फैला, तो आप लोग कहेंगे 1906 ईस्वी में हनोई में ब्यूबोनिक प्लेग की बीमारी फैल गई और चूहों को पकड़ने की मुहिम शुरू कर दिया गया। वहाँ पे जो है चूहा पकड़ना स्टार्ट कर दिया, चूहे से फैला था बीमारी ऐसे। चलिए आगे समझते हैं, आगे आते हैं हम लोग 9 नंबर पॉइंट पे, हुआ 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 आंदोलन। देखिए हुआ हुआ आंदोलन कब हुआ था, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था। बाबू इसको अभी ही याद कर लो, हुआ हुआ आंदोलन जो हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था और इसी आंदोलन के संस्थापक जो थे हुइन फू सो, इस चीज़ को याद रखें। देखिए नाम जो था फ्रांसीसी लोग का गजब गजब नाम मिलेगा आप लोग को, हुइन फू सो, याद रखना है, हुइन फू सो थे। अब देखिए ये कौन थे, वह जादू टोना करते थे, वह जादू टोना करते थे, मनोरंजन करते थे और गरीबों का मदद करते थे, लेकिन फ्रांसीसी सरकार उन्हें पागल घोषित कर दिया गया। आपको ऐसे भी पता होगा जो अच्छे काम करते हैं, अच्छे चीज़ के लिए करते हैं और अच्छे भलाई के लिए करते हैं, सबकी भलाई के लिए करते हैं, उसे तो पागल कहा ही जाता है, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। और उसे क्या क्या फ्रांसीसी सरकार ने उसे पागल घोषित कर दिया, उन्हें पागल करके बुलाया जाता था। इसके बाद आता है अठारह सौ चौवन की कहानी हम आपको बताते हैं। अठारह सौ चौवन ईस्वी में क्या हुआ था, फ्रांसीसियों को पराजय के बाद जेनेवा में चली शांति वार्ता वियतनामियों के देश का विभाजन मानने को बाध्य कर दिया गया। अब उत्तर दक्षिणी वियतनाम दो अलग-अलग राज्य बन गए। बात समझ में आया? नहीं आया, फिर से समझिए। फ्रांसीसियों को पराजय के बाद जेनेवा में चली शांति वार्ता में वियतनाम के देश का विभाजन मनाने का बाध्य कर दिया, मतलब मना कर दिया, ठीक है, रुकावट कर दिया। और उत्तर और दक्षिणी वियतनाम दो अलग-अलग राज्य बन गया। बिल्कुल इस बात को आप समझ गए होंगे। चलिए अब हम लोग चलते हैं कहाँ पे, तो चलते हैं हम लोग यहाँ से, ठीक है, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी से। चलिए बिल्कुल समझिएगा, 1974 ईस्वी में क्या हुआ था। 1974 में पेरिस में एक शांति समझौता पर हस्ताक्षर किया गया अमेरिका के साथ, अमेरिका के साथ टकराव की समाप्ति। बिल्कुल 1974 ईस्वी में इस ये लोग को पता चल गया अब जो हम लोग अमेरिका के सामने नहीं टिक पाएंगे, इससे अच्छा है कि हम लोग समझौता कर लेते। समझौता का मतलब क्या होता है कि आप भी खुश रहो अपने देश में, हम भी खुश हैं अपने देश में। ज़रूरत का सामान हम आपके देश से लाएंगे और मेरे देश से जो बनता है, जो निर्मित होता है, ठीक है, वो आप ले जाओ। ये होता है समझौता। और समझौता पर हस्ताक्षर किया गया और अमेरिका के साथ टकराव को उसी जगह समाप्त कर, कर दिया गया था। कब? 1974 ईस्वी में। आगे आते हैं हम लोग 1975 में, एक एक कहानी समझते जाइए। 1975 ईस्वी में क्या हुआ था, एन एल एफ, ध्यान रखना है, एन एल एफ द्वारा राष्ट्रपति महल पर कब्जा व वियतनाम के दोनों राष्ट्रों को मिलकर एक राष्ट्र की स्थापना कर दी गई। बिल्कुल इस बात को आप लोग समझ गए। 1975 ईस्वी में एन एल एफ द्वारा राष्ट्रपति महल पर कब्जा और वियतनाम के दोनों राष्ट्रों को मिलाकर एक राष्ट्र की स्थापना कर दिया गया। अब हम लोग समझते हैं इस, इस चीज़ में कौन कौन से प्रश्न वाले, जैसे कि आप लोग को बताते हैं कुछ शब्द होते हैं जिसे आप लोग नहीं समझ पाते हैं, दिक्कत हो जाता है आप लोग को, जो कि हिस्ट्री के भाषा में होता है, तो उस चीज़ को भी हम लोग समझ लेते हैं। जैसे कि आप लोग को बताए हैं औपनिवेशक व्यवस्था। तो औपनिवेशक व्यवस्था क्या होता है? वह व्यवस्था जिसमें कई देश किसी दूसरे देश पर कब्जा करके उसका आर्थिक और राजनीतिक शोषण करे, उसे ही औपनिवेशक व्यवस्था कहते हैं। अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा ये पॉइंट समझ लेते हैं क्या होता है साम्यवाद, क्या होता है। देखिए साम्यवाद एक ऐसा, एक ऐसा विश्वास जिसमें विभिन्नताओं की वजह समानताओं पर ध्यान देते हुए अलग-अलग मान्यताओं और विचारों का एक दूसरे के साथ लाने का प्रयास किया जाए, ये होता है साम्यवाद। चलिए अगला जो है, हम कुछ ऐसे ऐसे हार्ड सेंटेंस जो है जिसे बच्चा नहीं समझ पाते उसको हम लोग तोड़ तोड़ के बताते हैं। यातना शिविर एक प्रकार का जेल। यातना शिविर, शिविर से जैसा कि आप लोग को पता है, शिविर हम लोग मानते हैं जहाँ मंदिर वगैरह होता है उसी चीज़ को हम लोग शिविर बोलते हैं। यहाँ जहाँ पे बहुत सारे व्यक्ति रहते हैं तो वहाँ पे कहते हैं हम लोग शिविर लगा है। तो यातना शिविर क्या होता है, हिस्ट्री के भाषा में समझिए, एक प्रकार का जेल होता है जिसमें कानून प्रक्रिया के बिना पालन किए बिना, बिना कोई कानून वगैरह के ही लोगों को कैद में डाल दिया जाता है व उन्हें कठोर यातना दी जाती है, मतलब उसे सजा दिया जाता है।
अगला पॉइंट हम आपको समझाते हैं गणतंत्र। अब गणतंत्र का मतलब आप लोग बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे, और स्वतंत्र का मतलब, स्वतंत्र मतलब क्या, हम लोग फ्रीडम हैं, मतलब कहीं मर्जी घूम लेंगे, जो मर्जी खा लेंगे, ठीक है। गणतंत्र आम जनता की सहमति और जनप्रतिनिधि द्वारा आधारित शासन व्यवस्था, इसको कहते हैं हम लोग गणतंत्र। अब आगे आते हैं हम लोग पांच समझ लेते हैं। पांचवा पॉइंट आपको समझाते हैं। साम्यवाद क्या है? एक राजनीतिक आंदोलन जो एक ऐसी आर्थिक व्यवस्था पर विश्वास करता है जिसमें राज्य की जनता और से भी सभी उत्पादन साधनों पर नियंत्रण रखता है। इसका उद्देश्य समाज में सभी को समान अधिकार देना होता है। साम्यवाद का मतलब समझे? नहीं समझे फिर से समझिए कैसे। देखिए, एक राजनीतिक आंदोलन, साम्यवाद का अर्थ होता है एक राजनीतिक आंदोलन जो एक ऐसी आर्थिक व्यवस्था पर विश्वास करता है जिसमें राज्य जनता की ओर से सभी उत्पादन साधनों पर नियंत्रण रखता है और इसका उद्देश्य समाज में सभी को समान अधिकार देना, ये होता है साम्यवाद। आगे हम लोग समझते हैं हिस्ट्री के भाषा के कुछ ऐसे सेंटेंस जिसे हम लोग नहीं समझ पाते हैं। नापन क्या होता है? नापम क्या होता है? अमेरिका में विकसित किया गया एक ऐसा ऑर्गेनिक रसायन जो धीरे धीरे जलता है और मानव त्वचा त्वचा जैसी किसी भी प्रकार किसी भी सतह के संपर्क में आने पर उससे चिपक जाता है और वे जल जाता है। बिल्कुल समझ गए। अब यहाँ पे जैसे आता है केमिकल रसायन का बात आता है तो खराबी तो होगा ही, इतना समझिए। नापम का अर्थ होता है क्या, समझ गए। अमेरिका में विकसित किया गया था एक ऑर्गेनिक्स रसायन जो कि धीरे धीरे तो जलता है, लेकिन मानव का जो त्वचा है, यदि मानव का त्वचा, मानव का शरीर यदि उसके संपर्क में आ जाए तो वो पहले उससे चिपक जाता, फिर उसको जला देता है। अब आगे समझते हैं हम लोग स्कॉलर्स रिवॉल्ट। स्कॉलर रिवॉल्ट एक आंदोलन क्या होता है समझते हैं। एक आंदोलन जो कि अठारह सौ अड़सठ में फ्रांसीसी कब्जे और ईसाई धर्म के प्रसार के खिलाफ प्रारंभ हुआ था। इस आंदोलन का बागडोर शाही दरबार के अफसरों के हाथ में थी। तो बिल्कुल ये सारी बात आप लोग को समझ में आ गया होगा। जैसा कि फ्रेंड्स हम आपको बताए थे कि आपको जो है हम व्यक्ति के बारे में भी बताएंगे, इंडो चाइना राष्ट्रवादी आंदोलन में कौन-कौन से व्यक्ति कौन-कौन सा काम किया था उसके बारे में भी बताएंगे, क्योंकि यही सारा तो इम्पोर्टेंट है। ठीक है, समझते हैं, बिल्कुल आसान चीज़ है, ये सारा चीज़ बिल्कुल आसान है। कैसे देख लीजिए। फॉन चू त्रिन, फॉन चू त्रिन ये कौन थे इसके बारे में समझते हैं। वियतनाम के एक राष्ट्रवादी नेता थे जो राजतंत्र के कट्टर विरोधी थे। वे फ्रांसीसियों को देश से निकालने के लिए शाही दरबार अथवा राजा की सहायता लेने के पक्ष में नहीं थे।
देखिए फॉन चो चिन जो यदि पूछा जाए कौन थे क्या थे, तो आपको ये लिखना है कि वियतनाम का एक राष्ट्रवादी आंदोलन थे जो राजतंत्र के कट्टर विरोधी थे। राजतंत्र मतलब क्या, राजा का चलेगा वहाँ पे, राजा का चलेगा, राजा का हुकूमत चलेगा, प्रजा का नहीं चलेगा। तो प्रजातंत्र चाहिए था उन लोग को, तो वे फ्रांसीसी के को देश से निकालना चाहते थे। जो फ्रांसीसी से वियतनाम में घुस गया था उसको निकालना चाह रहे थे और शाही दरबार अथवा राजा की सहायता लेने के वो पक्ष में बिल्कुल नहीं थे। चलिए अब हम लोग समझते हैं हुइन फू सो, जो इसके बारे में हम आपको बताए थे, वे हुआ हुआ आंदोलन के कौन थे, संस्थापक थे, जो उन्नीस सौ उनचालीस में वियतनाम में प्रारंभ हुआ। वह गरीबों की सहायता करते और वह जादू टोना करते थे। बिल्कुल ये लिख देना आप लोग को। अब आते हैं हम लोग अगला इंसान कौन था, फोन बोई चौ। फोन बोई चौ वियतनाम के महत्वपूर्ण राष्ट्रवादी, ठीक है। 1903 में उन्होंने 1903 में उन्होंने रेवोल्यूशनरी, ठीक है, रेवोल्यूशनरी सोसाइटी दुई वान हुई। देखिए थोड़ा सा हिस्ट्री है, वर्ड कुछ अलग आएगा। दुई वन हुई नामक एक पार्टी का गठन किया, ठीक है। फोन बोई चुई जो थे वियतनाम के एक महत्वपूर्ण राष्ट्रवादी थे, अच्छे राष्ट्रवादी थे, ग्रेट राष्ट्रवादी थे। और 1903 में उन्होंने रेवोल्यूशनरी सोसाइटी नामक एक पार्टी का गठन किया था, ये काम किया था। आगे हम लोग समझते हैं कन्फ्यूशियस। देखिए बिल्कुल इंग्लिश वर्ड है, समझ जाइएगा। कन्फ्यूशियस ये एक जो ये जो थे नाम है किसी का, ठीक है, ये एक चीनी विचारक थे जो कि चाइना के थे। उन्होंने सदाचार, व्यवहार और बुद्धि उचित सामाजिक संबंधों के आधार बनाते हुए एक दार्शनिक व्यवस्था को विकसा विकसित की, विकसित किया, ठीक है, सॉरी विकसित किया। चलिए यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। तो अब आता है इसका प्रश्न के बारे में। देखिए यहाँ पे इंडो चाइना में कौन सा देश शामिल था, तो आपको हम बताए थे तीन देश शामिल था, ठीक है। तो ये जो है ये है एक नंबर का प्रश्न। यदि आप लोग चाहते हैं कि इसके जो है प्रश्न का भी सॉल्यूशन हम करके बताएं एकदम आसान भाषा आसान तरीका में, तो आपको क्या करना होगा यार, वीडियो को लाइक कर देना होगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है एक नई वीडियो बनाने के लिए। दूसरा काम करना होगा आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। जैसे ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आपको नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल कर लीजिएगा, ठीक है। और तीसरा बात आप लोग को कमेंट करके बताना है कि सर इसका आप हिस्ट्री का और कोई पार्ट बना दीजिए या इसका आंसर को क्वेश्चन आंसर बता दीजिए, ठीक है। इतना काम कर देना, आप कमेंट ज़रूर करें कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय, जय हिंद जय भारत।